हेलो गाइज, माथमाटिकल फिजिक्स भाई एच के अदास एक्ससाइस 2.1 कुछ नमबर 6 देख से हैं बोला है, इब दे सर्फिस 5X स्क्वार माइनस 2PYZ इक्वल तो 9X बी और्थोकॉनल तो दे सर्फिस 4X स्क्वार Y प्लस Z क्यूब एक्वल तो 4 at point 1,-1,2 then B equal to, क्या बोला है, कि हमको दो एक्वेशन दिया है और बोला है कि ये दोनो एक्वेशन, मतलब ये दोनो वेक्टर्स वापस में क्या है, और्थोकॉनल है तो हमको at point 1,-1,2 पे B का value निकालना है, ठीक है तो हम सबसे पहले इस equation को क्या करेंगे, कि एक तरफ arrange कर लेंगे ये जो 9X है, इसको इधर ले आएंगे, क्योंकि हमको इसको differentiate करना है similarly, इस वाले equation के साथ भी हम वैसा ही करेंगे, इसको भी एक तरफ करेंगे ये equation 1 है और ये equation 2 है, अब यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले equation को differentiate करते है तो यहाँ क्या हो जाएगा, देखें, इसको कैसे differentiate करते हम आपको बता दे रहे है 5X square को सबसे पहले differentiate करेंगे, अब X जो है, वो मेरा i cap के साथ जाएगा तो 1X यहाँ पे भी और 1X यहाँ पे भी है, तो यह दोनो i cap के साथ आजाएगा तो यह हो जाएगा 10X minus 9 i cap, अब y जो है, यह इसमें है, तो y का differentiate हो जाएगा तो यहाँ y differentiate होगा, तो क्या हो जाएगा, minus 2bz j cap और हम जब Z के लिए differentiate करते हैं, तो Z भी यही पर है, तो क्या हो जाएगा, minus 2by k cap यह मेरा हो गया, पहला वाला को differentiate करके, अब हम इसको क्या करेंगा, at point 1, minus 1, 2 के लिए निकाल लेंगे, तो यह आगया, i cap minus 4bz j cap plus 2b k cap similarly, हम second value equation को differentiate जब करते हैं, तो क्या दिया हो है हमको equation, 4x square y plus z q minus 4 तो इसको हम differentiate करें, तो क्या आगया, 8xy i cap, अब यहाँ पर देखें, y भी इसी में है, तो क्या हो जाएगा, 4x square j cap plus 3z square k cap अब इसका value निकाल लेंगे, at 1, minus 1, 2, तो यहाँ मेरा आगया, minus 8i cap plus 4j cap plus 12k cap अब हमको क्या करना है, कि हमको दिया होई, कि both the vectors are perpendicular to each other, orthogonal मतलब क्या होता है, they are perpendicular तो हम क्या करेंगे कि perpendicular का equation के लिए, हम लोग क्या जानता है, कि cos theta बराबर क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, cos theta equal to 0 हो जाएगा, तो हम dot product करते हैं, तो dot में क्या हो जाएगा, n1 dot n2 equal to, तो क्या हो जाएगा, mod n1, mod n2, cos theta, n1, n2, equal to 0 हो जाएगा, क्योंकि cos theta equal to 0 है, तो इधर RHSI whole 0 हो जाएगा, तो इसका dot product equal to 0 होगा, तो यहां क्या हो गया, 1 into minus 8 equals to minus 8, minus 4b plus 4 equals to minus 16b, and 2b into 12 equals to plus 24b equal to 0, solve करने से क्या आया, minus 8b plus 8b equals to, sorry, minus 8 plus 8b equal to 0, therefore b equal to 1, this was the question number 6, the last question of exercise 2.1, thanks for watching.